जय हिंद दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. दोस्तों आज है तारीख सात सितंबर दो हज़ार इक्कीस और आज के डेट से रिलेटेड जितने भी Current Affairs इंपॉर्टेंट्स बन सकते हैं उन सबको हम देखेंगे, उससे रिलेटेड हम फैक्ट्स भी यहाँ पे डेफिनेटली देखेंगे। देखिए वीडियो में आखिर तक बने रहेंगे क्योंकि आखिर में स्टैटिक जीके जो है ना, स्टैटिक जीके ये काफी डिस्कस होगा जो कि आपके आगामी सारे एग्जाम्स में काम आने वाले हैं। चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल पर जाके आप Mission Competition लिख के सर्च करिए और आपको ये वाले लोगों पे ही यहाँ पे जाके ज्वाइन होना है। लगभग तेरह सौ से प्लस बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। यहीं पे सारे ऑफिशियल टेलीग्राम हमारा ये चैनल और यहीं पे सारे पीडीएफ्स और नोटिसेस आपको प्रोवाइड की जाएंगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए प्रतिष्ठित ANS international life time achievement award दो हज़ार इक्कीस से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been conferred the prestigious ANS international life time achievement award? Correct जो हमारा आंसर हो जाएगा, देखिए करेक्ट हमारा आंसर हो जाएगा option number C, doctor Deepak Kumar Mishra. Okay, देखिए ओडिशा में इनका जन्म हुआ है और ये न्यूरोसर्जन है, ठीक है, भारतीय मूल के हैं। और डॉक्टर बसंत कुमार मिश्रा को अभी रिसेंटली प्रतिष्ठित American Association of Neurological Surgeon neurosurgery में international life time achievement award से इनको अभी ये काफी प्रतिष्ठित ये अवार्ड है, इससे इनको सम्मानित करा गया है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, किस देश ने बिम्स्टेक देशों की खाड़ी के कृषि विशेषज्ञ की आठवीं बैठक की मेजबानी की है? देखिए ये जो मेजबानी करी है ये किसने करी है, तो ये करेगा, ठीक है, तो ये करने वाला देखिए इंडिया, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए भारत ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बीहू क्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग बिम्स्टेक देशों के लिए बंगाल की खाड़ी में ये जो है ना कृषि विशेषज्ञों की आठवीं बैठक की ये जो है होस्टिंग इंडिया ने करी है, ठीक है, ध्यान रखिए इस बात का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, कौन सा देश दो हज़ार इक्कीस में राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी कोप छब्बीस की मेजबानी करेगा? देखिए कोप छब्बीस की जो मेजबानी करेगा अगर उसकी बात करें तो वो है, देखिए वो जो देश है वो है ग्लासगो। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। देखिए दो हज़ार बीस में ये जो है ना ग्लासगो में ही होने वाला था और इसकी मेजबानी ग्लासगो ही करने वाला था, ठीक है, United Nation climate change conference का। लेकिन तभी क्या था, कोविड नाइनटीन के वजह से जो है ना काफी ज्यादा माहौल गड़बड़ था, तो बहुत सारी जो चीजें हैं कैंसिल की जा रही थी, ठीक है, और इसी चक्कर में ये भी कैंसिल हो गया था। लेकिन दोबारा से अब इसको रिशेड्यूल्ड कर दिया गया था, ट्वेल्व मंथ्स के बाद के लिए जो है ना इसको रिशेड्यूल्ड किया गया था और ट्वेल्व मंथ बाद दोबारा से ये होने जा रहा है यू के में। ये यू के के इकतीस अक्टूबर से लेकर बारह नवंबर तक दो हज़ार इक्कीस में ये ग्लासगो में आयोजन इसका होगा। और पार्टियों के जो छब्बीसवीं संयुक्त राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन का सम्मेलन जो है ना, इसकी मेजबानी ये कौन करेगा, ग्लासगो करेगा, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, भारत पे ने अपना पॉइंट ऑफ सेल यानी पी ओ एस व्यवसाय भारत स्वाइप शुरू करने के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी करी है?
Bharat Pay has partnered which with which bank to launch its point of sale P O S business Bharat Swipe. देखिए करेक्ट जो हमारा यहाँ आंसर हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा option number C, Axis Bank के साथ, राइट। देखिए एक्सिस बैंक ने भारत पे के साथ भारत पे नाम से भारत पे के पॉइंट ऑफ सेल व्यवसाय के लिए साझेदारी करी है। देखिए यहाँ ध्यान रखिएगा एक बात, अगर यहाँ पूछा जाए कि भारत पे के एम डी और सी ई ओ कौन है, ठीक है, एम डी एंड सी ई ओ, तो यहाँ पे उनका नाम है अश्नीर ग्रोवर, राइट। ये ध्यान रखिए, है ना, अश्नीर ग्रोवर ये इनके एम डी और सी ई ओ है, जो आपको काफी काम आने वाला एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने अपनी स्टे इन प्ले अभियान के लिए टोक्यो ओलंपिक रजत पदक विजेता मीराबाई चानू को शामिल किया है? ठीक है, यहाँ कंपनी का नाम पूछा जा रहा है। देखिए करेक्ट जो यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा अगर उसकी हम बात करें तो वो है ऑप्शन नंबर डी, एडिडास। ठीक है, एडिडास ने क्या करा है, एडिडास ने खेलों में अधिक मासिक धर्म यानी जो फीमेल्स को जो मेंस्ट्रुएशन वाला जो प्रॉब्लम होता है हर मंथ वाला, ठीक है, उसमें महिलाओं को रखने के डिजाइन, महिलाओं को ध्यान में रख के ये डिजाइन उन्होंने विकसित किया है और अपने नवीनतम जो उत्पाद है यानी प्रोडक्ट है उसके नवाचार के लिए स्टे इन प्लेन अभियान के लिए टोक्यो ओलंपिक रजत पदक विजेता जो है मीराबाई चानू, ठीक है, इनको शामिल किया गया। अच्छा, मीराबाई चानू ये ओलंपिक्स तो इन्होंने ये खेला है और इसमें इन्होंने रजत पदक भी जीता है, यानी कि क्या सिल्वर मेडल जीता है, ठीक। अच्छा ये बताइए ये किस गेम से रिलेटेड है? ये देखिए वेट लिफ्टिंग से ये रिलेशन रखती हैं, ध्यान रखिए इस बात का, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं question number six, Y break five minute का योग प्रोटोकॉल एप्लीकेशन है जो काम करने वाले पेशावरों पेशेवरों सॉरी पेशेवरों पर ध्यान केंद्रित करता है, जिसे किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? The Y Break is a five minute yoga protocol application with a focus on working professionals launched by which ministry? Correct जो यहाँ हमारा हो जाएगा देखिए आंसर वो हो जाएगा देखिए option number B, Ministry of AYUSH, right. देखिए ये सबसे पहले इनको जान लीजिए, इनका नाम है श्रीमान सर्बानंदा सोनोवाल जी और ये केंद्रीय आयुष मंत्री श्री श्रीमान सर्बानंदा सोनोवाल जी, इन्होंने दिल्ली में वाई ब्रेक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया, ठीक है। ये बेसिकली योगा से रिलेटेड है और लोगों को ये एजुकेट करेगा कि योगा एक्चुअली है क्या, जो स्लोगन है ना योगा से ही होगा, ठीक है, तो उसी से कुछ रिलेटेड। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात, वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस और दो हज़ार इक्कीस बाईस में मॉर्गन स्टेनली के अनुसार भारत के लिए अनुमानित जी डी पी विकास पूर्वानुमान क्या है? What is the projected G D P growth forecast for India as per Morgan Stanley? ठीक है, करेक्ट जो है हमारा आंसर हो जाएगा, देखिए करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा option number B ten point five. देखिए अमेरिका का ये कंपनी है, ठीक है, अमेरिका में स्थित ये इन्वेस्टमेंट बैंक है मॉर्गन स्टैनली, और इसने वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए जो फाइनेंशियल ईयर इक्कीस दो हज़ार बाईस है उसके लिए भारत में जो सकल घरेलू उत्पाद है उसकी वृद्धि दर का अनुमान जो उन्होंने लगाया है कितना, तो टेन पॉइंट फाइव परसेंट का इन्होंने बोला है ये रहेगा ग्रोथ रेट, ये इनका अपना अनुमान है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, विश्व नारियल दिवस दो हज़ार इक्कीस का विषय क्या है? What is the name of sorry theme of the world coconut day. Correct हमारा देखिए इसमें आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा देखिए option number D, building a safe, inclusive, resilient and sustainable coconut community aimed COVID nineteen pandemic and beyond, right. देखिए विश्व नारियल दिवस दो हज़ार इक्कीस कोविड नाइनटीन महामारी और उससे उससे परे एक सुरक्षित, समावेश, लचीला और टिकाऊ नारियल समुदाय का एक निर्माण करने के लिए ये जो है बनाया जा रहा है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, क्या बोला जा रहा है? देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में बोला जा रहा है जैविक वैक्सीन को बच्चों पर चरण दो तीन परीक्षण करने के लिए डी जी आई की मंजूरी मिली है, ठीक है, और इससे कोविड की वैक्सीन उम्मीदवारी का नाम क्या है? तो देखिए इसमें अगर हम बात करें इस कोविड नाइनटीन वैक्सीन उम्मीदवारी का, तो इसकी हम अगर बात करें तो ये है देखिए कोर्बावैक्स, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, यही वैक्सीन है और इसी का नाम है। हैदराबाद स्थित देखिए बायोलॉजिकल ई लिमिटेड को drug controller general of India यानी डी सी जी आई के कुछ शर्तों के साथ पांच से अठारह वर्ष की आयु के बच्चों पर यह अपने कोविड नाइनटीन वैक्सीन यानी कोर्बैक्स के लिए चरण टू और थ्री यानी कि फेज टू और थ्री के क्लिनिकल ट्रायल, क्लिनिकल परीक्षण की इनको मंजूरी मिली है। तो अगर बात करें बच्चों पर जो है क्लिनिकल परीक्षण की मंजूरी किसको मिली है, तो कोर्बावैक्स की। कहाँ की ये कंपनी है? तो ये है हैदराबाद की कंपनी, ठीक है। अच्छा गाइस, अब बात तेलंगाना की निकली है, कुछ तेलंगाना के बारे में जान लेते हैं। देखिए ये है तेलंगाना का ऑफिशियल पूरा, आप ये मैप देख रहे हो, ये ऑफिशियल मैप तेलंगाना का है, ठीक है। और यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये है हमारा प्यारा सा हैदराबाद। ये क्या है, कैपिटल है कहाँ का, तो तेलंगाना का। अच्छा बात करते हैं तेलंगाना का फॉर्मेशन कब हुआ, यानी कि इसका जन्म कब हुआ, तो इसका जन्म हुआ था दोस्तों देखिए दो जून, ठीक है, डेट याद रखिए और मंथ भी, दो जून दो हज़ार चौदह को इसकी स्थापना हुई। अच्छा बात करते हैं करंट में अभी यहाँ की गवर्नर कौन है, तो यहाँ की गवर्नर है ये महोदया साहिबा और इनका नाम है तमिलिसाई सुंदरराजन। अच्छा अब बात करते हैं यहाँ के अभी सी एम कौन है, तो ये श्रीमान जी यहाँ के अभी सी एम है और इनका नाम है के चंद्रशेखर राव, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ध्यान रखिए। क्वेश्चन नंबर टेन, विश्व स्तर पर किस दिन को विश्व नारियल दिवस यानी कि कोकोनट डे मनाया जाता है? Which day is being observed as world coconut day globally? तो अगर हम बात करें कि ग्लोबली कब मनाया जाता है, तो ये ग्लोबली मनाया जाता है देखिए दो सितंबर को पूरे दुनिया भर में, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस से हर साल दो सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है। तो गाइज यहाँ पे आज का जो हमारा Current Affairs है यहाँ पे फिनिश होता है। अब हम देखते हैं जो हमारे आज के जो स्टैटिक जीके हैं, सिलेक्टेड स्टैटिक जीके, उस पर भी ध्यान देते हैं। देखिए दुनिया की सबसे बड़ी रेल व्यवस्था किस देश की है? तो वो है अमेरिका का, ठीक है। भारत में विद्युत रेलगाड़ी का परिचालन किस वर्ष ये शुरू हुआ था? तो ये परिचालन शुरू हुआ था देखिए तीन फरवरी उन्नीस सौ पच्चीस को। अच्छा, आप कमेंट करके बताइए कि ये किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में स्टार्ट हुआ था। पंजीर घाटी कहाँ है? देखिए पंजीर घाटी की बात करें तो ये है अफगानिस्तान में पंजीर घाटी। गंडक नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। और अगर बात करें तो बीपीएससी हो या तो फिर बिहार एसआई हो, ठीक है, बिहार एसआई, ये सारे स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है। सालीग्राम में के नाम से कहा, तो गंडक नदी को नेपाल में सालीग्राम के नाम से जाना जाता है। देखिए भारत के ला, लावनी, यहाँ पे लावनी लिख गया है लेकिन लवनी एक्चुअली जो है इसका जो अगर बात करें तो लवनी नदी, ठीक है, भारत के लवनी नदी के नाम से किस नदी को जाना जाता है? तो लू के लवनी नदी के नाम से जाना जाता है। आलू की उत्पत्ति सबसे पहले कहां हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको वी वी आई करके नोट कर लीजिए क्योंकि बहुत से एग्जाम में ये पूछा जा चुका है, ठीक है। तो कहां हुई थी सबसे पहले? तो पेरू, चिली में इसकी स्थापना, सॉरी इसका जो है अगर बात करें कि खेती, तो सबसे पहले चिली में ही हुई थी, ठीक है। मुर्गी के अंडे में कितने परसेंट तक प्रोटीन, यहां पे फिर से टाइपिंग मिस्टेक है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए आप लोग, प्रोटीन, ठीक है, प्रोटीन कितने परसेंट प्रोटीन पाया जाता है? तो बारह परसेंट प्रोटीन पाया जाता है किसमें? मुर्गी के अंडों में। नेक्स्ट है देखिए राष्ट्रीय जल नीति ये कब लागू हुई थी? तो ये नाइनटीन एटी सेवन से भारत में राष्ट्रीय जल नीति लागू कर दी गई है। नेक्स्ट है देखिए वरुण योजना किससे इसका रिलेशन है? तो ये देखिए कृत्रिम वर्षा, आर्टिफिशियल अगर बात करें आर्टिफिशियल रेन, ठीक है, आर्टिफिशियल रेन से ये जो है ना क्या, तो वरुण योजना इसका रिलेशन है। तो गाइज ये था आज का हमारा सात सितंबर का Current Affairs. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफी पसंद आया। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, नए लोग सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करिए। धन्यवाद।